हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम Practice set में बातचीत करेंगे भारतीय काव्यशास्त्र संस्कृत आलोचना के प्रमुख आचार्यों, संप्रदायों, उनके प्रमुख सिद्धांतों के ऊपर। जो पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि भरत मुनि के संदर्भ में सही नहीं है। ऑप्शन दिया गया है संस्कृत काव्यशास्त्र का प्रथम आचार्य माना जाता है, इनका समय द्वितीय शती माना जाता है, इनकी प्रसिद्ध रचना नाट्यशास्त्र है, इनको अलंकार संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है। तो जितने भी बच्चे इस लाइव क्लास टेस्ट में उपस्थित हैं सबका मैं हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और उम्मीद करते हैं कि 40 से 45 मिनट कंसंट्रेट होकर हम क्वेश्चंस को हल करेंगे और एक चीज़ देखने की कोशिश करेंगे कि जैसे हम Practice set लगातार सॉल्व कर रहे हैं तो कैसे ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है उसको भी हम सीखेंगे इस Practice set के माध्यम से कि अगर आपको परीक्षा में ठीक से अगर नहीं पढ़ कर गए हैं तो भी क्वेश्चन और ऑप्शन को देखकर कैसे सही कर लें, अ, सवाल को, ये भी हम सीखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर आप लोगों ने बिल्कुल बता दिया कि ऑप्शन डी जो है इनको अलंकार संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है, ये क्या है, गलत है। बाकी जितने भी इसमें ऑप्शन दिए गए हैं सब भरत मुनि से संबंधित हैं, सही हैं। तो जाहिर सी बात है कि आप लोग जानते हैं कि भरत मुनि रस संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं, जबकि यहाँ पर दिया गया था कि अलंकार संप्रदाय का, यही क्या है, एलिमिनेट करना है, ठीक है। बाकी जैसे अलंकार संप्रदाय का नाम आएगा आपके सामने, उसके प्रवर्तक का नाम ऑटोमेटिक छप जा रहा होगा, लेकिन परीक्षा तो परीक्षा होती है और उसी परीक्षा को पास करने के लिए हम प्रैक्टिस करते हैं ताकि हम कैसे ऑप्शंस को एलिमिनेट करें, सही ऑप्शंस को चुनें और गलत ऑप्शन को पकड़ लें। तो आपने पहले क्वेश्चन को इसी आधार पर देखा। अगला जो प्रश्न है पूछा जा रहा है कि नाट्यशास्त्र के संदर्भ में सही नहीं है, नाट्यशास्त्र के संदर्भ में सही नहीं है। इससे पहले का जो ऑप्शन था वो भरत मुनि पर था, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि नाट्यशास्त्र के संदर्भ में सही नहीं है। नाटक के सभी पक्षों का विस्तृत विवेचन किया गया है, नाट्यशास्त्र को पंचम वेद भी कहा गया है, नाट्यशास्त्र में 36 अध्याय हैं और लगभग इसमें 7000 श्लोक हैं। तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही नहीं है। यहाँ पर प्रश्न को बिल्कुल ध्यान से देखना है। ऑप्शन डी यानी क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो सही जवाब है ऑप्शन डी। इसमें 7000 श्लोक नहीं है बल्कि कितने हैं, 5000 श्लोक हैं। तो इस तरीके से दोनों प्रश्नों को आपने देखा कि आपके लिए एक एक जो विकल्प दिए गए हैं, ऑप्शन दिए गए हैं, वो आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर क्या एलिमिनेट करना हम लोग सीख रहे हैं कि कैसे एलिमिनेट करेंगे, कैसे गलत ऑप्शंस को हम पकड़ लेंगे। तो बहुत सारे बच्चों ने इसका सही जवाब बता दिया कि 7000 श्लोक जो ऑप्शन दिया गया वो गलत है, 5000 है। यानी कि नाट्यशास्त्र में नाटक के सभी पक्षों का विवेचन किया गया है, इसे पंचम वेद भी कहा जाता है, इसमें कुल 36 अध्याय हैं और 5000 श्लोक हैं। अगला प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि नाट्यशास्त्र में काव्य की आलोचना किस अभिनय के प्रसंग में की गई है।
ठीक है, ऑप्शन दिया गया वाचिक, कायिक, सात्विक, मानसिक। तो जब नाट्यशास्त्र आप पढ़ेंगे तो उसमें बताया गया है कि किस अभिनय के प्रसंग में इसमें काव्य की आलोचना की गई है। तो इसका जो सही जवाब है वाचिक, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है कि वाचिक के संदर्भ में नाट्यशास्त्र में काव्य की आलोचना वाचिक अभिनय के प्रसंग में की गई है। तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। वैसे आप जानते हैं कि वाचिक, कायिक, सात्विक और आहारिक चार तरीके के अभिनय की बात की जाती है। तो इसमें वाचिक के बारे में बातचीत की गई है नाट्यशास्त्र के अंतर्गत। अगला जो प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में उल्लेख किया है दस गुणों का, दस दोषों का, चार अलंकारों का या फिर उपरोक्त सभी। यदि आप भरत मुनि और नाट्यशास्त्र दोनों को अच्छे से पढ़े होंगे तो बिल्कुल इसका सही जवाब आपके दिमाग में आ गया होगा। आमतौर पर उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन बहुत ही ईजी होता है बताना, लेकिन इस Practice set में ये भी जानना जरूरी है कि जो फैक्चुअल जानकारियाँ हैं सही जानकारी होनी चाहिए। यानी कि भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में दस गुणों की चर्चा की है, दस दोषों की भी चर्चा की है और चार अलंकारों के बारे में उन्होंने विचार किया है। आप लोगों ने इसको पढ़ा भी होगा, लेकिन इस ऑप्शन को जैसे ही आपने देखा तुरंत आपके दिमाग में आया कि ये तो चारों बातें सही यहाँ पर दिखाई पड़ रही हैं, इसलिए आप लोगों ने ऑप्शन डी को यहाँ पर चुना है। प्रश्न है कि भरत मुनि ने किन अलंकारों का उल्लेख किया है? भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में किन अलंकारों का उल्लेख किया है? ऑप्शन दिया गया है यमक, उपमा, रूपक, दीपक, अनुप्रास, उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक, यमक, उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक, प्रतीप। तो चार अलंकारों की बात यहाँ पर की गई है और जैसे ही आप ऑप्शन देखोगे तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि कौन सा ऑप्शन सही है। बातों ही बातों में बहुत सारे बच्चों ने इसका सही जवाब दे दिया है कि ऑप्शन ए, ठीक है, कि भरत मुनि ने यमक, उपमा, रूपक और दीपक चार अलंकारों की बात उन्होंने की है। अगले प्रश्न पर बातचीत करते हैं। अगला प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, कई बार परीक्षाओं में आ चुका है और इसलिए प्रश्न आपको बनाए जा रहे हैं कि जब दोबारा आप भारतीय काव्यशास्त्र पढ़ें। मेरी कोशिश इस Practice set के माध्यम से ये है कि चाहे वो पुराना पैटर्न हो चाहे नया पैटर्न हो, आपको किसी भी तरीके से प्रश्न पूछा जाए तो आप अगर इस चैनल से जुड़े हुए हैं तो परीक्षा में आपको बिल्कुल घबराहट नहीं होगी। आपकी घबराहट को भी दूर करना है और कैसे ऑप्शंस सही गलत को चुनने, एलिमिनेट करने, उन सारी चीज़ों को भी यहाँ पर देखना है। यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि नाट्यशास्त्र के किस अध्याय में रस तथा भाव का वर्णन किया गया है। जैसा कि पहले ही बताया गया कि इसमें छत्तीस अध्यायों की चर्चा की गई है, लेकिन जब भी रसों और भावों की बात की जाएगी तो किसमें इसका उल्लेख किया गया है। ऑप्शन दिया गया पहला व दूसरा, दूसरा व तीसरा, तीसरा व चौथा, छठा व सातवां, उसको षष्ठम या सप्तम यहाँ पर कहा गया है। तो इसका जो यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन डी है कि छठवां और पूछा जा चुका है। उम्मीद है कि आगे भी इस तरीके का प्रश्न आ सकता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। याद करने के लिए आप इसको सड़सठ याद कर सकते हैं। कल के Practice सेट में हमने एक प्रश्न का जवाब बताते हुए बोला था कि चौंतीस याद रखिए अंधायुग में कि अंतराल किन किन अंकों के बीच है, तो मैंने बताया था कि तीसरा और चौथा के बीच में। तो सोते समय एक बार जरूर याद कर लीजिए कि कौन सा ऐसा प्रश्न है जो कि टर्निंग पॉइंट टाइप का है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अगर पूछ दिया जाएगा कि नाट्यशास्त्र के किस अध्याय में रस तथा भाव का वर्णन किया गया तो तुरंत आप बताएंगे कि छठवां और सातवां में किया गया है। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर कि भरत मुनि ने रसों की संख्या कितनी मानी है। ये न जाने कितनी बार परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछा जा चुका है और लगातार ये पूछा जाता रहा है। ऑप्शन दिया गया है चार, छः, आठ, नौ। तो कई बार परीक्षाओं में आठ और नौ को लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है, लेकिन लगातार जब से आप लोग जुड़े हुए हैं और मैं खुद व्हाइट बोर्ड पर पढ़ाते हुए कई बार इसको इंडिकेट किया हूँ कि भरत मुनि ने रसों की संख्या कुल आठ मानी है, ठीक है। और टोटल उनचास भावों की बातचीत की गई है और उसमें तैंतीस संचारी भाव हैं, आठ स्थायी भाव हैं और आठ सात्विक भाव हैं और चार अनुभाव हैं। इस टाइप से कुल जोड़कर उनचास भावों की चर्चा की गई है। लेकिन रसों की जब बात की जाएगी तो आठ रसों की बात भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में किया है। अगला प्रश्न है भामह के संदर्भ में, भामह के संदर्भ में सही नहीं है। दूसरे महत्वपूर्ण आचार्य भामह, भामह का समय षष्ठ शती का पूर्वार्ध निश्चित किया है। भामह दिल्ली के निवासी थे तथा इनके पिता का नाम रक्रिल गोमिल था। सर्वप्रथम भामह ने ही अलंकार को नाट्यशास्त्र की परतंत्रता से मुक्त कर एक स्वतंत्र शास्त्र या संप्रदाय के रूप में प्रस्तुत किया। भामह ने काव्य अलंकार नामक ग्रंथ की रचना की है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही नहीं है। तो पूरे ट्रिक को सारे बच्चे अपना लिए हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है। स्क्रीन पर मैं सबका एक एक लोगों का आंसर मैं देख रहा हूँ, नाम मैं नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि अगर नाम ही मैं बोलना शुरू करूँगा तो ये Practice set ना होकर चिट्ठी पत्री वाला प्रोग्राम हो जाएगा और फिर नाम ही सुनते रह जाएंगे हम लोग। तो जितने बच्चे इसका सही जवाब, हाँ कुछ बच्चों ने क्लियर कर दिया कि यहाँ पर जो दिल्ली लिखा गया है यहाँ पर कश्मीर होना चाहिए था। बिल्कुल आप लोगों ने बिल्कुल सही कहा, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। बाकी जितने भी यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं वो भामह से बिल्कुल जुड़े हुए हैं और किसी भी परीक्षा में ये सब सवाल पूछे जा सकते हैं। नेट हो गया, प्रवक्ता हो गया या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर्स के एग्जाम में भी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। अगला प्रश्न है काव्य अलंकार कितने परिच्छेदों में है। तो जैसे ही मैं काव्य अलंकार बोल रहा हूँ आपके दिमाग में तुरंत आ रहा होगा कि इसके सामने भामह छप जा रहा होगा, अपने आप छप जा रहा होगा। परीक्षा तक इस तरीके से आपको अपने दिमाग में छापना पड़ेगा। कई बच्चों ने कमेंट्स किया कि कहानी वाला जो सेक्शन था उनको पढ़ने के बाद काफ़ी बोरियत हुई और मजबूरी में उनको ये पढ़ना पड़ रहा है। तो आप कोई भी काम अगर मजबूरी में करेंगे तो फिर वो आपको भारी लगेगा। तो इसलिए क्योंकि हर मनुष्य अलग-अलग कर्मों के लिए जन्म लिया है तो वो करने के लिए उसको प्रयास करना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर प्रयास किया जा रहा है प्रैक्टिस के माध्यम से। काव्य अलंकार कितने परिच्छेदों में है, यहाँ पर ये सवाल पूछा गया है। ऑप्शन दिया गया है चार, छः, आठ, दस। तो इसका जो सही जवाब है कि कितने परिच्छेदों में, आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब बता दिया कि ऑप्शन बी है, छः परिच्छेदों में ये बटा हुआ है काव्य अलंकार, यानी कि भामह का जो ग्रंथ है। अगले प्रश्न पर बात करें, अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भामह के काव्य अलंकार में अलंकार निरूपण किस परिच्छेद में हुआ है। जिस तरीके से हमने रस और भावों की चर्चा की, यहाँ पर हम अलंकारों के बारे में बातचीत कर रहे हैं कि भामह ने काव्य अलंकार में किस परिच्छेद में अलंकार निरूपण की बात की है। ठीक है, तो ऑप्शन दिया गया है पहला, दूसरा, दूसरा, तीसरा, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम। संस्कृत के शब्दों का यहाँ पर प्रयोग किया गया है, तो सही जवाब है इसका ऑप्शन बी। दस का जो ऑप्शन बी है, दूसरा और तीसरा, यानी कि तेईस, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं, उसमें अलंकार निरूपण की बात की गई है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, दूसरा और तीसरा। और अगले प्रश्न पर चलता हूँ, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जो कि भामह से ही रिलेटेड है। पूछा जा रहा है कि भामह के प्रमुख काव्य सिद्धांत के विषय में सही है। यहाँ पर ध्यान में रखिए कि प्रश्न पूछा जा रहा है कि सही है। आमतौर पर प्रश्न में जो फॉर्मेट करता हूँ नहीं शब्द उसमें रहता है, क्योंकि प्रैक्टिस भी कराना है, परीक्षाओं में लगातार नहीं से सवाल ज़्यादातर रहता है, लेकिन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सही है, तो यानी आपको बताना है कि शब्द तथा अर्थ दोनों का काव्य होना, उन्होंने काव्य माना शब्दार्थों सहित काव्यम। भरत मुनि द्वारा वर्णित दस गुणों के स्थान पर भामह ने तीन गुणों की चर्चा की है। माधुर्य, ओज तथा प्रसाद गुण के बारे में बात किया है। वक्रोक्ति को सभी अलंकारों का प्राण माना है या फिर उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल इसका सही जवाब है उपरोक्त सभी। लेकिन भामह से संबंधित जितने भी फैक्चुअल यहाँ पर जानकारियाँ आपको दी गई कि शब्दार्थों सहित काव्यम भामह का है, उन्होंने भरत मुनि के चले आ रहे दस गुणों के स्थान पर बहुत बड़ा परिवर्तन किया और तीन गुणों की चर्चा की है। काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात आपको दिखाई पड़ रही है। और इन्होंने कहा कि अलंकारों का अगर प्राण माना जाए तो वो वक्रोक्ति अलंकार है, जिसको कि हम प्रायः कई बार उपेक्षित टाइप का कर देते हैं, लेकिन भामह ने कहा कि अलंकारों का प्राण कौन सा है, वक्रोक्ति है। बाद में एक संप्रदाय के रूप में ही उसको स्थापित कर दिया गया, जिस पर कि आगे हम बातचीत करेंगे। अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि दंडी के संदर्भ में सही नहीं है। दंडी के संदर्भ में सही नहीं है। ऑप्शन दिया गया आचार्य दंडी का समय सप्तम शती स्वीकार किया जाता है। ये दक्षिण भारत के निवासी थे, यहाँ पर थे होना चाहिए था, ये दक्षिण भारत के निवासी थे। दंडी रस संप्रदाय से संबद्ध थे। काव्यादर्श नामक महनीय ग्रंथ की रचना की। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शंस को देखने के बाद आपके दिमाग में तुरंत इसका सही जवाब बैठ गया होगा। लगातार बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं और बिल्कुल बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों के आंसर को देखते हुए। सही जवाब इसका आंसर ऑप्शन सी, यानी कि दंडी जो है रस संप्रदाय से संबंधित नहीं थे। आपके दिमाग में तुरंत छप गया होगा कि ये अलंकार संप्रदाय से हैं। और इनकी एक खास परिभाषा जो कि कई बार इंटरव्यू में लोग देना शुरू करते हैं, काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकरान प्रक्षिप्त, इस तरीके से, ठीक है। और प्रायः कई बार जो एक्सपर्ट्स होते हैं यही परिभाषा सुनते सुनते उनके कान पक जाते हैं, तो वो बोलते हैं कि नहीं दूसरे किसी का परिभाषा बताइए। तो प्लीज़ आप लोग भी कम से कम दो तीन आचार्यों की परिभाषाओं को ध्यान में रख कर जाइए, तो ज़्यादा आपका आंसर वहाँ पर प्रभावी होगा। ये सब जो अनुभव मैं आपको बता रहा हूँ पीडीएफ में आपको नहीं मिलेगा जब तक आप खुद लाइव आधा घंटा पैंतालीस मिनट निकाल कर इस वीडियो लेक्चर को नहीं देखेंगे। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं। आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन सी बता दिया। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि काव्यादर्श में कुल कितने परिच्छेद और श्लोक हैं। ये भी एकदम से फैक्चुअल जानकारी है, इसको आपको बिल्कुल याद करके रखना है। अगर सतही शब्दों में मैं प्रयोग करूँ तो रट कर रखना है इसको कि काव्यादर्श जो कि दंडी का प्रमुख ग्रंथ है, कुल कितने परिच्छेद हैं और श्लोक इसमें। ऑप्शन दिया गया चार परिच्छेद लगभग साढ़े छः सौ श्लोक, छः परिच्छेद लगभग साढ़े सात सौ श्लोक, आठ परिच्छेद तथा लगभग साढ़े नौ सौ श्लोक, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। कई बच्चों ने सही जवाब दे भी दिया और आपको अपने दिमाग में रखना भी है कि काव्यादर्श में चार परिच्छेद हैं और साढ़े छः सौ श्लोक इसमें मिलते हैं। परिच्छेदों की जब बातचीत कर की जा रही है तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि भामह का जो काव्य अलंकार ग्रंथ है वो भी परिच्छेदों में बटा हुआ है, लेकिन वो छः परिच्छेदों में है, जबकि काव्यादर्श जो है वो चार परिच्छेदों में। हो सकता है कि स्वतंत्र रूप में ये प्रश्न कभी भी आ सकता है आगामी परीक्षाओं में, तो इसलिए मैं एक एक चीज़, छोटी छोटी चीज़ें आपको बताने की कोशिश करता हूँ। उम्मीद है कि आप सभी को ये प्रैक्टिस सेट काफ़ी अच्छा लग रहा होगा और बहुत ही ठंडे दिमाग से आप इसको हल कर रहे होंगे, बहुत भारी लोड लेकर इसको हल नहीं कर रहे होंगे। और आप जानते हैं कि ये जो Anuraj Hindi Academy है ये पिछड़े और गरीबों का चैनल है, बहुत भरपूर संसाधनों से युक्त यहाँ पर ये चैनल नहीं है। बस आप लोगों का जो दृढ़ विश्वास है और मेरा जो एक तरीके से मेरी लगन है उसी के थ्रू हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। बाकी तो कहा जाता है कि अगर जहाँ चाह है वहाँ राह है, तो मंजिल मिलना तय है। अगर आपको खूब सुविधाएं दे दी जाएँ, आपका मन नहीं लगेगा पढ़ने में तो भी बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं आ सकता है। अगर आपको एक कमरे में रख दिया जाए और वहाँ पर कूलर एसी ये सब न लगाओ, गर्मी में भी आप गंजी बंडी पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। आप लोग जुड़ते हैं, लगातार जुड़ते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। बाकी हम क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि प्रथम आचार्य थे जिन्होंने वैदर्भी तथा गौड़ी रीति के पारस्परिक अंतर को स्पष्ट किया तथा इसका संबंध गुण से स्थापित किया। एक स्टोरी आपको दी गई इस प्रश्न में और पूछा जा रहा है कि किस आचार्य से संबंधित ये बातें हैं कि वो प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने वैदर्भी तथा गौड़ी रीति के पारस्परिक अंतर को स्पष्ट किया और इसका संबंध गुण से स्थापित किया है। ऑप्शन दिया गया भरत, भामह, दंडी, वामन।
तो इसका जो सही जवाब है आप लोगों ने देख लिया होगा, इसका जो सही जवाब है ऑप्शन सी, दंडी से जुड़ा हुआ ये जो भी तथ्य है यहाँ पर कि दंडी प्रथम आचार्य थे जिन्होंने वैदर्भी रीति और गौड़ी रीति के पारस्परिक अंतर को स्पष्ट किया तथा इसके संबंध को गुण से स्थापित किया है। ये दंडी का यहाँ पर रोल रहा है। चलिए अगला प्रश्न है कि दंडी को रीति संप्रदाय का मार्गदर्शक किसने माना है? दंडी को रीति संप्रदाय का मार्गदर्शक किसने माना है? यहाँ पर आप क्वेश्चन में एक चीज़ देख रहे हैं, प्रवर्तक नहीं माना जा रहा है, बल्कि यहाँ पर मार्गदर्शक शब्द लिखा हुआ है, यानी कि जो दंडी हैं वो अलंकार संप्रदाय से संबंधित थे ही, लेकिन उनका संबंध थोड़ा सा रीति से भी था। जैसा कि ऊपर ही आपने देखा कि वैदर्भी और गौड़ी रीति के बारे में उन्होंने चर्चा की थी, लेकिन यहाँ पर मार्गदर्शक किसने माना है? ऑप्शन दिया गया बलदेव उपाध्याय, कृष्णदेव उपाध्याय, रामचंद्र शुक्ल, नगेंद्र। तो ध्यान में रखिए कि ऑप्शन ए जो इसका है सही जवाब है, बलदेव उपाध्याय ने भारतीय काव्यशास्त्र पर काफ़ी काम किया है और उन्होंने कुछ कुछ अपने मंतव्यों को भी दिया है, खासतौर से जितने भी आचार्य हैं, चाहे भरत हों, भामा हों, दंडी हों या फिर जगन्नाथ तक के आचार्य हैं, उनका जो समय है वो अनुमान से है कि दूसरी सती में कौन है, छठी सती में कौन है, आठवीं सती में कौन है। तो इसमें बलदेव उपाध्याय ने काफ़ी अपना रोल निभाया है। तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। अगर ऑप्शन में बलदेव उपाध्याय है तो ज़रूर एक बार आपको वहाँ पर ठहर कर इसको देखना पड़ेगा। चलिए अगला प्रश्न है, काव्यशास्त्र में वामन के संदर्भ में सही नहीं है। काव्यशास्त्र में वामन, आचार्य वामन के संदर्भ में सही नहीं है। ऑप्शन दिया गया है रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं, इनका समय विद्वानों ने आठवीं शती का उत्तरार्ध माना है। वामन कश्मीर नरेश जयापीठ के मंत्री थे, काव्यालंकार की रचना की है। तो बिल्कुल जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया कि आज का ये जो Practice set है उसमें हम ऑप्शंस के आधार पर एलिमिनेट करने की कोशिश करेंगे कि इसका सही जवाब क्या हो सकता है। तमाम आप किताबें पढ़ पढ़ लेंगे, लेकिन अगर ऑप्शंस को एलिमिनेट करना नहीं सीखेंगे तो फिर परीक्षाओं में दिक्कत होने लगती है। कई बार क्या होता है कि आठ दस प्रश्न ऐसे होते हैं जिनको कि आपको इसी तरीके से अनुमान से आंसर देना पड़ता है और उसी में से अगर कुछ प्रश्न सही हो जाते हैं तो आप उन तमाम विद्यार्थियों से लीड करना शुरू कर देते हैं। और बिल्कुल आप लोगों ने एलिमिनेट करना सीख लिया है। सही जवाब इसका है ऑप्शन डी। यहाँ पर काव्य अलंकार जो है वो वामन का नहीं है, बल्कि काव्य अलंकार सूत्र वृत्ति नाम से इन्होंने रचना की हुई है। तो आप देख रहे हैं कि माइनर यहाँ पर अंतर है, तो इस अंतर को बिल्कुल आप लोग ध्यान में रख लें। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी है, काव्य अलंकार। भारतीय काव्यशास्त्र में इस नाम से दो आचार्यों ने लिखा है, एक तो भामह ने लिखा है, दूसरा रुद्रट ने इस नाम से लिखा हुआ है। यहाँ पर जो था कि वामन ने काव्य अलंकार लिखा है बिल्कुल गलत है, बाकी जितने भी चीज़ें दी गई थी सब वामन से संबंधित थी। अगला यहाँ पर प्रश्न है, कि काव्यालंकार सूत्र काव्यालंकार सूत्र नामक ग्रंथ के संदर्भ में सही है। आचार्य वामन ने काव्यालंकार सूत्र की रचना सूत्रों में की है। उन्होंने स्वयं ही इन सूत्रों पर वृत्ति भी लिखी है। काव्यालंकार सूत्र में सूत्रों की संख्या 319 है तथा ग्रंथ पांच परिच्छेदों में विभक्त है या फिर उपरोक्त सभी। तो जैसे ही आप उपरोक्त सभी देख रहे होंगे आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि इसका सही जवाब यही होगा। लेकिन आप लोग यहाँ इस चैनल पर जुड़े हुए हैं तो पहला आपका दायित्व तो ये बनता है कि ऊपर के तीनों ऑप्शंस को जरूर देखें, ताकि ये अगर किसी भी परीक्षा में स्वतंत्र रूप से आ जाए तो फिर कैसे आप इनको हैंडल करेंगे। अगर पूछ दिया जाए कि काव्यालंकार सूत्र में कुल कितने सूत्रों की संख्या है, तो यहाँ पर अगर Practice set आप हल किए रहेंगे तो 319 बता देंगे। कितने परिच्छेदों में बचा बटा हुआ है तो पाँच बता देंगे। तो इन सारी चीज़ों को भी आप बिल्कुल ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न है, वामन के प्रमुख काव्य सिद्धांत के विषय में सही नहीं है। वामन के प्रमुख काव्य सिद्धांत यानी कि उन्होंने रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किया था, उसके संदर्भ में सही नहीं है। ऑप्शन दिया गया है, रीति को काव्य की आत्मा माना है, रीतिरात्मा काव्यस्य। गुण तथा अलंकार का परस्पर विभेद तथा गुण को अलंकार की अपेक्षा अधिक महत्व दिया है। वैदर्भी, गौड़ी तथा पांचाली इन तीन रीतियों की कल्पना की है। गुणों की संख्या 24 माना है। तो बहुत सारे बच्चों ने जैसे जैसे मैं ऑप्शंस पढ़ता रहा और बच्चे एलिमिनेट करना शुरू कर दिए थे और बिल्कुल सही जवाब आप लोगों ने दिया कि ऑप्शन डी जो है कि वामन ने गुणों की संख्या 24 माना है, जो कि बिल्कुल गलत है। वामन ने गुणों की संख्या कुल कितना माना है? 20 माना है। शब्द और अर्थ के आधार पर उन्होंने 20 माना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया था 24, वो क्या हो गया? गलत हो गया। और बाकी जितनी भी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं सब क्या हैं? सही हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके दिमाग में सतह दर सतह, जैसे आप प्याज का छिलका उतारते हैं तो जितना आप छिलका को उतारते हैं उतना ही कोमलतम उसका स्वरूप दिखाई पड़ता है। वैसे ही धीरे धीरे आपके दिमाग में ये सारी जानकारियाँ बैठती जा रही होंगी, बैठती जा रही होंगी सतह दर सतह, और जैसे ही परीक्षा में जाएंगे उसी प्याज के छिलके की तरह उतरती जाएंगे और आपका रिजल्ट काफ़ी कोमलतम आएगा। अगला प्रश्न है, वक्रोक्ति को सादृश्य मूलक लक्षणा और समग्र अर्थालंकारों को उपमा का प्रपंच किस आचार्य ने माना है? वक्रोक्ति की जब बातचीत हम कर रहे थे तो भामह का नाम हमने बताया कि उन्होंने अलंकारों का प्राण माना था वक्रोक्ति को। लेकिन यहाँ पर आप एक नया फैक्ट्स देख रहे हैं, इसका मतलब है कि लगातार आचार्यों ने वक्रोक्ति पर भी विचार किया और कुछ आचार्यों ने कहा कि ये सादृश्य मूला लक्षणा है और समग्र अर्थालंकारों को उपमा का प्रपंच भी कहा गया। किसने कहा है? ऑप्शन दिया गया भामह, दंडी, वामन, उद्भट। तो किसने कहा? इसका सही जवाब बहुत सारे बच्चे दे रहे हैं और यहाँ पर इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी। इसका सही जवाब है कि वामन ने इस बात को कहा है।
अगला प्रश्न है, उद्भट के संदर्भ में सही नहीं है। वामन के बाद अगले आचार्य हैं उद्भट। अच्छा, आप देखेंगे इन आचार्यों का नाम केवल इन्हीं लोगों का था, बाद में आप उद्भट, भामा, दंडी, रुद्रट, इन लोगों का नाम बहुत कम किसी व्यक्ति का आप सुने होंगे। अगर किसी का नाम पड़ भी जाएगा तो उसको चिढ़ाते चिढ़ाते लोग उसका जीना हराम कर देंगे। भरत नाम आप सुनते होंगे, बाकी जितने भी आचार्य हैं बहुत कम आ, लोग अपने बच्चों का नाम इन आचार्यों के नाम पर रखते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि उद्भट के संदर्भ में सही नहीं है। ऑप्शन दिया गया है, उद्भट अलंकार से संबंधित आचार्य थे, इनका समय आठवीं शती का उत्तरार्ध माना जाता है, इन्हें काशी के राजा जयापीठ का सभा पंडित माना जाता है। आचार्य उद्भट ने काव्य अलंकार सार संग्रह नामक ग्रंथ की रचना की है। तो ऑप्शंस आप देख रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा कि आप क्वेश्चन नहीं हल कर रहे हैं, बल्कि थ्योरेटिकल चीज़ों को आप देख रहे हैं और आप दिमाग लगाकर इसका बहुत सारा जवाब भी अच्छे से दे रहे हैं। इसका सही जवाब आप लोगों ने दिया है ऑप्शन सी कि उद्भट काशी के राजा बताए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो इसका सही जवाब होगा काशी के नहीं थे उद्भट, बल्कि कहाँ के थे? कश्मीर के थे। बहुत सारे आचार्य जो हैं वो कश्मीर से जुड़े हुए थे, लेकिन यहाँ पर दिग्भ्रमित करने के लिए आमतौर पर परीक्षाओं में भी ये दिग्भ्रमित करना ही एक तरीके से आप सभी का टेस्ट लेना कहा जाता है। तो आप लोग यहाँ पर बिल्कुल दिग्भ्रमित नहीं हुए, सही आप लोगों ने इसका जवाब दे दिया है कि काशी यहाँ पर नहीं होना चाहिए बल्कि कश्मीर होना चाहिए। और बाकी जितनी भी चीज़ें हैं कि काव्य अलंकार सार संग्रह उद्भट का है, उद्भट अलंकार संप्रदाय से संबंधित हैं, बाकी किसके दरबार में रहते थे, इनका जो समय है वो बिल्कुल सब सही है। ठीक है, तो प्रश्न के अनुसार ऑप्शन सी इसका सही जवाब था। अगला प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि किस ग्रंथ में अलंकारों का आलोचनात्मक एवं वैज्ञानिक ढंग पर विवेचन किया गया है। यानी कि लगातार उस समय के आचार्य यानी कि संस्कृत काव्यशास्त्र के आचार्यों ने अलंकार पर काफ़ी विचार किया और लगातार उसका आलोचनात्मक और वैज्ञानिक ढंग से मूल्यांकन करने का प्रयास किया। पूछा जा रहा है कि किस ग्रंथ में इस तरीके की बात की गई है। ऑप्शन दिया गया काव्य अलंकार, काव्य अलंकार सूत्र, काव्य अलंकार सार संग्रह, नाट्यशास्त्र। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन सी काव्य अलंकार सार संग्रह। जो काव्य अलंकार सार संग्रह है वो उद्भट से संबंधित रहा है, तो उद्भट ने आलोचनात्मक और वैज्ञानिक ढंग पर विवेचन करना शुरू किया था, लेकिन ग्रंथ पूछा गया था तो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, उद्भट के विशिष्ट सिद्धांत में सही है। अभी भी सवाल उद्भट से संबंधित ही पूछे जा रहे हैं कि उद्भट ने जो भी सिद्धांत दिए जबकि उनका संबंध अलंकार से था, तो उसमें से सही है। अर्थभेद से शब्द भेद की कल्पना रमणीय है। श्लेष को सभी अलंकारों में श्रेष्ठ मानते हुए श्लेष को के दो प्रकार शब्द श्लेष तथा अर्थ श्लेष की कल्पना तथा दोनों को अर्थालंकार में ही परिगणित करना, काव्य गुणों को संगठना का धर्म मानना, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उपयुक्त सभी हो जाएगा, लेकिन ये जो प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट है उद्भट को लेकर कि श्लेष को सभी अलंकारों में श्रेष्ठ माना। अब तक आपने देखा कि वक्रोक्ति को अलंकारों का प्राण माना जा रहा था, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर उद्भट आकर उस चीज़ को उन्होंने तोड़ा और कहा कि नहीं, वक्रोक्ति नहीं बल्कि श्लेष सभी अलंकारों में श्रेष्ठ है, और उसके उस दो भागों को कर दिया उन्होंने, शब्द श्लेष और अर्थ श्लेष। और इन्होंने काव्य गुणों को संगठना का धर्म माना। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर फैक्ट्स आ रहा है। अगर यही एक एक ऑप्शन परीक्षा में अगर स्वतंत्र रूप से आएंगे तो उम्मीद है कि जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं सब इसका सही जवाब बता देंगे। चलिए अगला प्रश्न है, रुद्रट के संदर्भ में सही नहीं है। उद्भट के बाद दूसरा नाम रुद्रट आ रहा है कि रुद्रट के संदर्भ में सही नहीं है। रुद्रट कश्मीर के निवासी थे, इनका समय नौवीं शती का पूर्वार्ध स्वीकार किया जाता है। इनकी रचना का नाम काव्यालंकार माला है। इस ग्रंथ में सोलह अध्याय तथा कुल सात सौ चौंतीस श्लोक हैं। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा जो ऑप्शन दिया गया वो सही नहीं है। कुछ बच्चों ने इसका बिल्कुल जवाब सही दिया है और उन्होंने बिल्कुल प्रश्न को देखते ही ऑप्शंस को एलिमिनेट करना शुरू कर दिया कि कौन इसमें सही हो सकता है, कौन गलत हो सकता है। उसके आधार पर आप लोगों ने निष्कर्ष निकाला कि जो ऑप्शन सी है वो इसका सही जवाब होगा कि रुद्रट के संदर्भ में सही नहीं है। यहाँ पर जो काव्य अलंकार माला नामक ग्रंथ दिया गया है बिल्कुल गलत है। काव्यशास्त्र में आप कहीं भी ढूंढेंगे इस नाम से आपको ग्रंथ नहीं मिलेगा, बल्कि रुद्रट ने काव्य अलंकार नाम से ही ग्रंथ लिखा हुआ है। तो इस तरीके से जो ऑप्शन ये क्या हो गया, गलत हो गया। बाकी जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं कि रुद्रट कश्मीर से थे, नौवीं शती का पूर्वार्ध इनका समय था, और जो काव्य अलंकार ग्रंथ है सोलह अध्याय तथा सात सौ चौंतीस श्लोक उसमें पाए जाते हैं। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को हल करना है और मुझे उम्मीद है कि धीरे-धीरे आपको भारतीय काव्यशास्त्र से संबंधित जो भी आपने पढ़ा लिखा होगा यहाँ पर आपको हल करने के लिए दिख रहा होगा, मौका मिल रहा होगा आपको आंसर बताने का। अगला जो प्रश्न है कि किस आचार्य ने सर्वप्रथम वैज्ञानिक ढंग से अलंकारों का वर्गीकरण किया है। इसके पहले आपने देखा कि अलंकारों का आलोचनात्मक एवं वैज्ञानिक ढंग से मूल्यांकन करने का प्रयास किया था उद्भट ने, लेकिन यहाँ पर एक उसी तरीके से मिलता जुलता प्रश्न आप देख रहे होंगे कि पूछा जा रहा है कि किस आचार्य ने सर्वप्रथम वैज्ञानिक ढंग से अलंकारों का क्या किया, वर्गीकरण किया है। थोड़ा सा डिफरेंट तरीके का प्रश्न है, लेकिन आ, इसको लेकर आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं। ऑप्शन दिया गया भामह, दंडी, वामन, रुद्रट। अलंकारों का वैज्ञानिक ढंग से वर्गीकरण किया था, सही जवाब है ऑप्शन डी इसका सही जवाब है, रुद्रट ने इस चीज़ को किया है। आप लोग दंडी का नाम बता रहे हैं लेकिन वो नहीं सही है। रुद्रट ने सबसे पहले वैज्ञानिक ढंग से अलंकारों का वर्गीकरण किया है। ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं उनको आप बिल्कुल ध्यान में रखें ताकि यहाँ पर गलत हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, परीक्षा में गलत नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न है, आनंदवर्धन के विषय में सही नहीं है। आनंदवर्धन के विषय में सही नहीं है। जैसे ही मैं प्रश्न पढ़ रहा हूँ आपका दिमाग तुरंत चारों ऑप्शन पे जाने चाहिए। आनंदवर्धन कश्मीर के राजा अवंती वर्मा के सभा पंडित थे। इनका नौवीं शती का उत्तरार्ध समय माना जाता है। आनंदवर्धन ने काव्यशास्त्र ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तन किया। आनंदवर्धन ने चंद्रालोक ग्रंथ की रचना की है। तो आपको बिल्कुल यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। अगर आनंदवर्धन के बारे में थोड़ी सी भी आप जानकारी रखे होंगे तुरंत इसका सही जवाब बता देंगे कि चंद्रालोक ग्रंथ की रचना आनंदवर्धन ने नहीं किया था, ये ऑप्शन गलत है। बाकी जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं कि वो किसके सभा पंडित थे, किस संप्रदाय के प्रवर्तक थे, ये सब बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से ऑप्शन डी जो है वो क्या है, गलत है। कई बच्चों ने चंद्रालोक किसकी रचना है उसके बारे में भी बता दिया, तो अच्छी बात है, आप लोग इसी तरीके से फैक्चुअल जानकारियाँ रखे रहिए। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे होंगे ऑप्शन, इस तरीके के प्रश्न आपको हल करने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा होगा। आप उन तमाम छोटे-छोटे प्रश्नों को हल करते हुए उब गए होंगे कि चंद्रालोक किसकी रचना है, जयदेव, चार लोगों का नाम दे दिया, तुरंत आप उसका आंसर बता दिए। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको वक्त लग रहा होगा हल करने में, और बाकी जो चीज़ें जहाँ पर डिस्क्राइब करने की ज़रूरत पड़ रही है मैं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि इसमें चार उद्योग, मूलतः कारिकाएं, सूत्र की व्याख्याएं, यह कथन किस ग्रंथ के संदर्भ में? एक स्टोरी नुमा प्रश्न बनाया गया और पूछा गया कि इसमें चार उद्योग, मूलतः कारिकाएं हैं, किस ग्रंथ के बारे में बात की जा रही है। ऑप्शन दिया गया चंद्रालोक, ध्वन्यालोक, काव्यालंकार, नाट्यशास्त्र। तो इसका जो सही जवाब है ध्वन्यालोक। तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि ध्वन्यालोक चार अध्यायों में बटा हुआ है और खासतौर से कारिक कारिकाएं, संस्कृत जब आप पढ़ेंगे तो इसमें कारिकाएं होती हैं जो कि सूत्रों की व्याख्या के रूप में जानी जाती हैं, ठीक है। तो ये है ध्वन्यालोक से संबंधित, यानी कि आनंदवर्धन की जो रचना है वो है ध्वन्यालोक। चलिए अगला प्रश्न है, अभिनव गुप्त के संदर्भ में सही नहीं है। अभिनव गुप्त के संदर्भ में सही नहीं है। अभिनव गुप्त कश्मीर के निवासी थे, इनका समय दसवीं सदी का उत्तरार्ध स्वीकार किया जाता है। अभिनव गुप्त के पिता का नाम नरसिंह गुप्त था तथा वे चुखलुक के नाम से प्रसिद्ध थे। इनकी माता का नाम बिमला था। तो ये ऐसा प्रश्न है, थोड़ा सा आपको अंदर से पढ़ने की ज़रूरत है। यहाँ पर माता और पिता दोनों का नाम दिया हुआ है। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी कि सही नहीं है। यहाँ पर बिमलका इनकी माता का नाम है अभिनव गुप्त के, लेकिन यहाँ पर दिया गया था बिमला। तो इस तरीके से बस टेस्ट करने की ज़रूरत थी कि अभिनव गुप्त के बारे में आप लोग कितना जानते हैं। यहाँ पर हो गया ऑप्शन डी इसका गलत जवाब है। अगला जो प्रश्न है, अभिनव गुप्त ने किस क्षेत्र में कार्य नहीं किया था? अभिनव गुप्त का नाम आपके दिमाग में तब आता होगा जब आप रस सूत्रों की व्याख्या पढ़ते होंगे, ठीक है। तो उन्होंने काफ़ी काम किया है रस निष्पत्ति को लेकर। अभिनव गुप्त ने किस क्षेत्र में कार्य नहीं किया है? ऑप्शन दिया गया व्याकरण शास्त्र, ध्वनि शास्त्र, नाट्य शास्त्र, रसायन शास्त्र। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी, रसायन शास्त्र में उन्होंने काम नहीं किया था। बाकी व्याकरण शास्त्र, ध्वनि शास्त्र और नाट्य शास्त्र तीनों में काम किया है। और बड़ी अच्छी बात है कि इन्होंने इन तीनों शास्त्रों पर टीकाएं भी लिखी हैं, जिसका कि आगे जिक्र होगा। अगला प्रश्न है, अभिनव गुप्त के गुरु परंपरा में शामिल नहीं है। यहाँ पर आप देख रहे हैं भारतीय काव्यशास्त्र में पहली बार गुरु परंपरा की बात की जा रही है। अमूमन आप जब भक्ति काल पढ़ते हैं तब वहाँ पर गुरु परंपरा की बात की जाती है, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अभिनव गुप्त की गुरु परंपरा में शामिल नहीं है। ऑप्शन दिया गया नरसिंह गुप्त, भट्ट इंदुराज, भट्ट तौत, भट्ट लोलट। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी भट्ट लोलट अभिनव गुप्त के गुरु परंपरा में शामिल नहीं रहे। बाकी जितने भी ऊपर नाम दिए गए सब इनके गुरु के रूप में है। आमतौर परीक्षा में भट्टतौत का नाम आता है कि भट्टतौत किसके गुरु थे, तो अभिनव गुप्त का नाम उनसे जोड़ा जाता है। बाकी आप ऊपर देखिए नरसिंह गुप्त भी इनके गुरु रहे हैं, भट्ट इंदुराज भी गुरु रहे हैं। तो कई बार क्या होता है, शिष्यों के वजह से गुरुओं को जाना जाता है, ठीक है। नरसिंह गुप्त का नाम उतना नहीं लिया जाता है जितना कि नर्स अभिनव गुप्त का लिया जाता है। लेकिन यहाँ पर देखिए टाइटल टाइटल आप देख लीजिए, उस ज़माने में भी इस तरीके की बातें चलती थी। फिलहाल हमको एज ए हम पढ़ाई के दृष्टिकोण से ही देखना है। अगला प्रश्न यहाँ पर, अभिनव गुप्त ने कई ग्रंथ नहीं है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अभिनव गुप्त ने कई ग्रंथों की टीकाएं लिखी हैं। अभिनव गुप्त उस जमाने में एक रिसर्च स्कॉलर के रूप में थे और लगातार अपने पूर्ववर्ती जितने भी महत्वपूर्ण ग्रंथ हुआ करते थे उस पर टीका लिखते थे, यानी कि आलोचना कहा जा सकता है उस जमाने में। शामिल नहीं है यहाँ पर पूछा जा रहा है। ऑप्शन दिया गया है अभिनव भारती, ध्वन्यालोक, काव्य कौस्तुभ, काव्य कौस्तुभ विवरण, तंत्रालोक। तो आप लोगों ने बातों ही बातों में इसका बिल्कुल सही जवाब दे दिया कि तंत्रालोक जो है वो टीका के रूप में नहीं है, उनकी मौलिक रचना है। और बाकी जितने भी ऊपर नाम दिए गए हैं सब क्या हैं, टीकाएं हैं अभिनव गुप्त की। इसमें भरत मुनि पर उन्होंने लिखा और आनंदवर्धन पर भी लिखा है, और ये नीचे दिया काव्य कौस्तुभ विवरण, ये भी।